हेलो फ्रेंड, नमस्कार, स्वागत है आपका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो में। अभी हम पीएफ के एक एरर के विषय में बातचीत कर रहे हैं। क्योंकि अभी हम क्लेम करने की कोशिश कर रहे थे तो एक एरर सामने आ रहा था, संभवतः आपके साथ भी यह एरर आ रहा होगा। इस एरर का क्या सॉल्यूशन है अभी हम डिस्कशन भी करेंगे, वीडियो में बने रहिए। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आपके फ्रेंड को भी ऐसी जानकारी मिल सके और उनके साथ भी अगर इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम है तो वह प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। तो चलिए पहले हम एरर देख लेते हैं। देखिए जब हम लोग क्लेम कर रहे हैं तो यहाँ जो है फाइनली आ रहा है invalid U D A I response format and claim not submitted on portal, please try again later. ठीक है, यह एरर आ रहा। इसके बाद जैसे ही हम फिर से ओटीपी डाल के और यहाँ से वैलिडेट करते हैं तो यहाँ का जो भी यह आ रहा है एरर यह चेंज हो जाता है, लेकिन एरर बरकरार रहता है। फिर से हम ओटीपी डाल रहे हैं और फिर से यहाँ validate OTP and submit claim पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद देखिए अभी रिस्पॉन्स ले रहा है। देखिए यहाँ जो है तुरंत चेंज हो गया। अब दिखा रहा है log faield, please retry with valid request and claim not submitted on portal, please try again later. तो इस टाइप का जो भी एरर अभी आ रहा है, फिर से हम देखिए अभी सबमिट करते हैं, देखिए फिर से एरर आएगा और यह एरर जो है लगातार चेंज होते रहता है। तो इस तरह से अभी प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है, फाइनली क्लेम जो है सबमिट नहीं हो पा रहा है। तो इस समय हम लोगों को क्या करना चाहिए, एक बार अभी हम और ट्राई करते हैं। अभी हम फिर से एक बार वही सेम ओटीपी डाले हैं, देखते हैं क्लेम सबमिट होता है या प्रॉब्लम अभी भी बरकरार है। अगर यह प्रॉब्लम बरकरार है तो देखिए फिर से प्रॉब्लम लगातार चल रहा है, तो प्रॉब्लम अभी भी बरकरार है। इसका मतलब यह हुआ कि portal पर अभी एरर बरकरार है। अभी क्लेम अगर सबमिट करेंगे तो आपको परेशानी होगी, आपका क्लेम सबमिट नहीं होगा। थोड़ा सा वेट करना होगा, वेट कर लीजिए, ट्राई कीजिए और जैसे ही यह एरर समाप्त होता है आपका क्लेम 100% portal पर सबमिट होगा। ठीक है, वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, पसंद आए तो Like कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, बाय बाय, जय हिंद।